Hello friends, अभी जो आईसी आप देख रहे हैं, ये आईसी बिल्कुल ट्रांजिस्टर या फिर मोसफेट की तरह दिखाई पड़ती है। जैसे कि सिंपल ट्रांजिस्टर और मोसफेट आपको दिखाई पड़ते हैं, उसी तरह से यह आईसी दिखाई पड़ती है। तो इसका नंबर है LM317, यानी कि LM317 यह आईसी है, वोल्टेज रेगुलेटिंग के लिए काम में आती है या फिर किसी भी मोटर की स्पीड कंट्रोल करने के लिए काम में आती है। तो इसके अंदर से कितना मैक्सिमम एम्पियर या फिर वोल्टेज पर ये काम कर सकती है या फिर कितना करंट ये अपने अंदर से पास कर सकती है, ये पूरा डिस्कस करने वाले, इसके पिन आउट्स भी देखने वाले हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइस अभी जो देख रहे हैं इस प्रकार से आपको समझना है, इस टर्मिनल को वन बोलते हैं, इसे टू बोलते हैं और इसे थ्री बोलते हैं। टोटल थ्री टर्मिनल होते हैं इस आईसी की आईसी के अंदर। तो अभी आप देख रहे हैं पिन नंबर वन को बोलते हैं एडजस्टेबल, यानी कि इसे एडजस्टेबल बोलते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से। जो भी करंट या फिर वोल्टेज को ये आउटपुट करती है तो वो इसी के अकॉर्डिंग करती है, यानी कि जितने भी करंट यहाँ पर आप अप्लाई करोगे तो ये अपना करंट पास करती है, वोल्टेजेस पास करती है। ये इसका आउटपुट होता है, यहाँ पर हमें आउटपुट मिलता है और यहाँ पर आप देते हैं इनपुट। सपोज कीजिए आपके पास 24 वोल्ट है डीसी के, 24 वोल्ट आपने पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पर कनेक्ट किया है। अभी इसे आप चाहते हैं आप रेगुलेटिंग कराना, तो सिंपली आपको पिन नंबर थर्ड पर इनपुट देना होगा, यानी कि पिन नंबर थर्ड पर ये पॉजिटिव वायर कनेक्ट करना होगा। देन यहाँ पर आपको एक वेरिएबल रजिस्टर की हेल्प से थोड़ा थोड़ा करंट देना है, यानी कि 1.5 वोल्ट आप दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको 6 वोल्ट मिल जाएगा। अगर टू वोल्ट दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको 8 वोल्ट मिल जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर एडजस्ट करते हैं, यानी कि एक वेरिएबल रजिस्टर की हेल्प से यहाँ तक हम वोल्टेजेस पहुँचाते हैं कम, लेकिन ये रेगुलेट होकर हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। इसी प्रकार से आप 1.25 वोल्ट से 37 वोल्ट तक यहाँ पर रेगुलेटिंग करा सकते हैं, यानी कि ये स्टैंडर्ड वोल्टेज रेगुलेटिंग है इसके अंदर। आप 40 वोल्ट तक यहाँ पर रेगुलेटिंग करा सकते हैं, बट आपको 37 वोल्ट ही रखना है। और अगर एम्पियर की बात करें या फिर करंट की बात करें तो 1.5 एम्पियर तक आप पास कर सकते हैं, यानी कि डेढ़ एम्पियर तक आप आसानी से पास कर सकते हैं। और अगर आप 14 वोल्ट तक आउटपुट पे दे रहे हैं तो आप 2 एम्पियर तक यहाँ पर पास कर सकते हैं, बट स्टैंडर्ड जो रेटिंग है एम्पियर की वो 1.5 ही है। Thank you.